खूबसूरत एक्टर mouni roy ने टीवी की दुनिया से लेकर Bollywood तक अपनी एक अलग पहचान बनाई है। हालांकि खूबसूरत एक्टर mouni roy ने टीवी की दुनिया से लेकर Bollywood तक अपनी एक अलग पहचान बनाई है। हालांकि उन्हें पॉपुलैरिटी टीवी शो नागिन से मिली है। एक्टिंग के साथ साथ mouni roy अपने ड्रेसिंग सेंस को लेकर भी सुर्खियों में बनी रहती है। फिर चाहे वो mouni roy हर किसी में कहर बरसाती नजर आती है। और एक बार फिर से mouni roy Sultan of Delhi की स्क्रीनिंग में इतनी रिवीलिंग ड्रेस पहनकर पहुंच गई कि वो उस ड्रेस को संभाल ही नहीं पा रही थी। mouni roy की ड्रेस कंधे से आधी खिसक गई थी। mouni roy की ड्रेस फिर क्या कैमरे में कुछ इस प्रकार कैद हुई कि फैंस ने उनको ट्रोल्स करना शुरू कर दिया। सोशल मीडिया पर देखते ही देखते यह वीडियो इतना वायरल हो गया कि mouni roy नियॉन कलर की ऑफ शोल्डर ड्रेस पहनकर पहुंची हुई थी, जिसमें एक्टर की ये ड्रेस इतनी ज्यादा फ्रंट साइड से लूज है कि वो नीचे की ओर खिसकती हुई दिखाई दे रही है। इस ड्रेस को पहनकर mouni roy जैसे ही सुल्तान ऑफ दिल्ली की स्क्रीनिंग में पहुंची तो उनका लुक देखकर फैंस का दिमाग खराब हो गया। इसमें mouni roy फ्रंट साइड से रिवीलिंग इतनी लूज ड्रेस पहनकर पहुंची कि बार-बार कैमरे के सामने खिसकाती नजर आ रही है। साथ ही एक्टर ने ड्रेस ब्रालेस होकर पहनी है, जिसमें कि सब कुछ कैमरे में कैद हो गया। mouni roy का यह लुक सोशल मीडिया पर अब तेजी से वायरल हो रहा है। मोनी की इस ड्रेस का गला भी काफी ज्यादा डीप दिख रहा है। के बाद भी एक्टर कैमरे के सामने एक से बढ़कर एक किलर पोज दे रही है। और mouni roy ने अपने लुक को पूरा करने के लिए अपने बालों को ओपन रखा है और स्टाइल मेकअप के साथ पैर में हाई हील की सैंडल पहनी हुई है। साथ ही मोनी का यह लुक देखते ही देखते चर्चा में इतना आ गया कि पूछो ही मत। हालांकि ऐसा पहली बार नहीं हुआ जब एक्टर इस तरह की रिवीलिंग ड्रेस पहनकर पहुंची थी। कई बार mouni roy इस तरह की ड्रेस पहनकर कैमरे के सामने आती रहती है, ये सब करती रहती है। और आपको बता दें कि mouni roy ने टीवी सीरियल के बाद अब फिल्मों में डेब्यू किया है। फिलहाल mouni roy अपनी एक्टिंग से ज्यादा अपने फैशन सेंस और रिवीलिंग ड्रेस के कारण लाइमलाइट में बनी है। फिलहाल आप क्या कहना चाहेंगे mouni roy के रिवीलिंग ड्रेस के बारे में कमेंट करके हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और ज्यादा ऐसी अपडेट्स न्यूज देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Bollywood Priyanshu को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।